Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, सीबीएसई, नीट व जेईई मेन के पोस्टपोन को लेकर कल एचआरडी मिनिस्ट्री के अन्य ऑफिशियल के साथ में मीटिंग हुई थी। उसका फैसला आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के बाद सार्वजनिक किया जाएगा। लेकिन सूत्रों के मुताबिक मीटिंग के जो आउटकम आए हैं वो ये हैं कि सीबीएसई के टेंथ और ट्वेल्थ के बचे हुए पेपर की एग्जाम नहीं होगी और अल्टरनेटिव असेसमेंट का यूज करते हुए स्टूडेंट को इन पेपर में मार्क्स दिए जाएंगे। इसके अलावा नीट व जेईई मेन एग्जाम भी पोस्टपोन की जाएगी। सीबीएसई की एग्जाम को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने एचआरडी मिनिस्टर से जवाब मांगा था। आज उसकी हियरिंग है, तो सीबीएसई के साथ साथ नीट व जेईई मेन की एग्जाम को पोस्टपोन्ड और न्यू एग्जाम डेट के बारे में एचआरडी मिनिस्टर द्वारा बताया जाएगा। तो दोस्तों, आपका ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो के अंत में यही कहना चाहूँगा कि नीट व जेईई मेन पोस्टपोन्ड होना तय हो चुका है। इसका फैसला व नई डेट की घोषणा सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग के बाद ही पता चल पाएगी। अभी तक इतनी ही अपडेट है। इसके बारे में जैसे ही कोई और अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। दोस्तों, काफ़ी सारे स्टूडेंट नहीं चाहते हैं कि नीट व जेईई मेन की एग्जाम पोस्टपोन्ड हो, उनको बहुत परेशानी हो रही है। उनकी परेशानी समझी जा सकती है, मगर क्या करें, अभी देश के हालात ही ऐसे होने के कारण एग्जाम पोस्टपोन होना ज़रूरी है। तो दोस्तों, मिलते हैं नई अपडेट के साथ में, आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।